अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बनाएँगे ऐसी सब्ज़ी ना आपने कभी बनाई होगी ना खाई होगी और ये इतना टेस्टी बनता है ना कि खाकर मज़ा ही आ जाता है। जिसको बनाकर खिलाएँगे ना वो भी बहुत तारीफ़ करेंगे, पूछेंगे तो किसकी सब्ज़ी है ये। तो ये सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैं ले ली हूँ भुट्टा, इसे जोन्हरी भी बोलते हैं। तो एक पीस मैं ले ली हूँ, कद्दूकस करने वाला ले ली हूँ, तो इसे हम इस तरह कद्दूकस कर लेंगे। बहुत आसानी से दोस्तों ये कद्दूकस हो जाता है, आप देख सकते हैं। इसको मैं कद्दूकस कर ली हूँ। तो इसमें हम अब डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया, दो बारीक कटा हरे मिर्च, एक बारीक कटा हुआ प्याज। तो इसे हम डाल देंगे। अब इसमें मैं डाल देती हूँ इसी चम्मच से पाँच चम्मच चावल का आटा, दो चम्मच, दो से तीन चम्मच, तीन चम्मच है ये बेसन। तो चावल और बेसन को मैं डाल देती हूँ। अब इसमें मैं डाल देती हूँ स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद इसमें हम डालेंगे मसाला, हल्दी पाउडर दो चुटकी, गरम मसाला दो चुटकी, तीखा वाला लाल मिर्च दो चुटकी और दो चुटकी धनिया पाउडर। तो इसे हम दोस्तों बिना पानी के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जोन्हरी में दोस्तों पानी रहता है तो इसे बिना पानी से ही मिक्स करना है, पानी हमें बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। तो इसे हम बिना पानी का अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों ये पकौड़ी का बैटर तैयार हो गया है। तो इसे मैं अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। तो मैं गैस चालू कर देती हूँ, कढ़ाई रख दी हूँ। तो कढ़ाई जब गर्म हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे तेल। तेल यहाँ पे दोस्तों थोड़ा ज़्यादा ही डालना है। तो तेल को मैं डाल दी हूँ। तेल को ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का गुनगुना करना है। तो पकौड़ी का हम छोटे-छोटे पीस इस तरह तेल में डालते जाएंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं डालना है, बिल्कुल छोटे-छोटे डालना है ताकि ये अंदर तक के अच्छे से पक जाए। हमें इसे फुल आंच पे नहीं पकाना है, बिल्कुल स्लो आंच पे ही पकाना है। तो पकौड़ी को मैं डाल दी हूँ, इसे हम हल्का पीछे के तरफ पकने देंगे। तो इसे पीछे के तरफ हल्का पक गया है तो इसे हम पलट देंगे। तो पकौड़ी को दोस्तों हम उलट पलट के अच्छे से पका लेंगे। स्लो आंच पे इसलिए पकाना है ताकि अंदर तक के पकौड़ी पक जाए। तो पकौड़ी अच्छे से पक गया, कितना अच्छा कलर आया। तो इसे मैं निकाल ली हूँ, सभी पकौड़ी को बना ली हूँ। पकौड़ी का मसाला बनाएंगे तो सबसे पहले कढ़ाई में तेल ज़्यादा है तो इसे हम तेल को निकाल लेंगे। उसी कढ़ाई में मैं डाल देती हूँ दो से तीन तेज़ पत्ता। ये तीन तेज़ पत्ता है, छोटे-छोटे हैं, और दो पिसे हुए प्याज डाल देती हूँ। प्याज को मैं डाल दी हूँ तो इसे हम चला देंगे और प्याज को हम अच्छे से पका लेंगे जब तक इसमें कलर ना आ जाए।
तो प्याज को चलाते हुए अच्छे से मैं पका ली हूँ। आप देख सकते हैं कलर चेंज हो गया है। तो इसमें हम डाल देंगे एक पिसे हुए टमाटर। टमाटर को भी अच्छे से मिक्स कर देती हूँ प्याज में। तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी मिक्सर का जार धुल के ताकि मसाला नीचे पकड़े ना। तो इसमें हम फिर से मसाला डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसी चम्मच से मैं ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच ले ली हूँ, एक चम्मच गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, तीखा वाला चम्मच, एक चम्मच तीखा वाला मिर्च और कुटे हुए डेढ़ चम्मच धनिया डाल देती हूँ। तो इसे हम मसाले को मिक्स कर देंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मसाले को अच्छे से भून लेंगे। मसाले को हमें तब तक भूनना है जब तक तेल न छोड़ दे। तो इसे हम ढक के मसाले को भून लेंगे। बीच बीच में दोस्तों इसे हम चलाते रहेंगे, ऐसे नहीं छोड़ेंगे, नहीं तो नीचे मसाला पकड़ने लगता है। तो ढक्कन हटा के इसे हम एक बार चेक कर लेंगे। मसाला दोस्तों अभी पूरी तरह से नहीं भुना है तो इसे हम अच्छे से भून लेंगे चलाते हुए। तो इसको हम फिर से ढक देंगे। मसाले को मैं ढक के अच्छे से भून ली हूँ। आप देख सकते हैं मसाला तेल छोड़ दिया है, तो इससे ज़्यादा हम नहीं भूनेंगे। तो इसमें मैं डाल देती हूँ पकौड़ी और पकौड़ी डाल के मसाले में अच्छे से कर देती हूँ मिक्स। तो दोस्तों इसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी। पानी डालने के बाद इसको हम अच्छे से चला देंगे और ढक के इसे हम एक से डेढ़ मिनट फुल आंच पे पका लेंगे। तो दोस्तों पकना स्टार्ट हो गया। इसे मैं डेढ़ मिनट फुल आंच पे पका ली हूँ। आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका कलर आया है और कितना अच्छा ये बना हुआ है। इस तरह ज़रूर एक बार बना के खाइएगा, बार बार बनाना पसंद करेंगे, इतना ये टेस्टी बनता है। तो गैस को मैं बंद कर दी, ऊपर से बारीक कटा हरा धनिया डाल देती हूँ। धनिया डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इसे हम अब निकाल लेंगे। इसे दोस्तों आप रोटी, पराठा, दाल, चावल, पूड़ी के साथ खाइए, बहुत अच्छा लगता है। तो दोस्तों मैं आज बनाई हूँ भुट्टे की सालन। इसे कोफ्ता भी बोल सकते हैं या पकौड़ी का भी सालन बोल सकते हैं। बस ज़रूर बना के खाइएगा। इस तरह आपको मैं उठा के भी दिखा देती हूँ कितना अच्छा ये जूसी बना हुआ है। आप देख सकते हैं अंदर तक के पका हुआ है। दोस्तों अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलिएगा।